अप्रिये परन्तु हितकारी कहने और सुनने वाले दोनों दुरलभ होते हैं सुल्भा पुर्शा राजन संतता अप्रिये वादिना अप्रियत सच्च पश्च्च शोता वक्ता चाद दुरलभा जहां रावन तुम्हें ले जा रहा है उस ठान का पता उन्हें कौन बताएगा निरलाज अपने उचे गूल और अपनी वीरता की बड़ी बड़ी डिंगे मारते थे क्या वीर पुनोशी की यही लक्षन होते हैं जब पती घर में ना हो तो उसकी पती को चोरों की भाती आकर पता नहीं कि लंका है कहाँ वहां पहुंचने से पहले तेरा पती रास्ते में भटक भटक कर मर जाएगा जिस प्रकार एक सांग की अंकी अंधेरे में भी दिखाई देती है उसी प्रकार पापी का पाप चुपाने से नहीं चुपता सीता ये बक्चों वाला माटक छोड़ो और स्वया मुठकर हमारे साथ चलो अमिता तुम्हारे बाल पकड़कर हम तुम्हें घसीते हुई ले जाएंगे चलो साउधान रावार्ड नल कुवेर के श्राब को याद करो तूने मेरी धर्म पतनी के साथ बलातकार किया है मैं श्राब देता हूँ यदि तूने किसी परिस्त्री के साथ उसकी इच्छा के विरुद उसका शील भंग किया तो तेरे सर के साथ तुकड़े हो जाएंगे शक्ति शाली पूर्चुप करता है वही नीती कहलाती है शक्ति का सबसे विनाशकारी रूप भी यही है जिसका आप प्रदर्शन कर रहे हैं यही विनाश का मूल है राजन तुम नीती की बाते करते हो और इतनी नीती भी नहीं जानते कि राजा के सामने तरक नहीं करते है ऐसा राजा जो अपने हितैशियों की सम्मती सुनने को तयार नहीं होता वो सुष्छाचारी आतताई कहलाता है और अंतता नाश को प्राप्त होता है क्या आपके बुद्धिमान मंत्रियों ने इस विशा में आपको कोई सम्मती नहीं दी केवल प्रिये वचन बोलने वाले तो चारोर मिलते हैं अप्रिये परंतु हितकारी कहने और सुनने वाले दोनों दुरलभ होते हैं सुल्भा पुर्षा राजन संतता प्रिये वादिन अप्रियत्सच पश्चश्य शोता वक्ताच दुरलभ हो